Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 10 है और हमने पिछले वीडियो में एक्सरसाइज 2 हमारी जो थी इसको हमने सॉल्व करवा दिया था, जिसमें टोटल 13 क्वेश्चन थे और हमने हर क्वेश्चन से debit, credit, ledger, under and voucher कैसे पता करते हैं ये सारी चीज़ें हम अभी तक पिछले वीडियोस में कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रैक्टिकल। तो ये जो एंट्री है यानी कि जो हमारी एक्सरसाइज 2 थी इसमें जितनी भी एंट्री है 13 क्वेश्चन है, इसको आज हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिकली करना देखेंगे कि यानी कि Tally Prime सॉफ्टवेयर में कंपनी कैसे क्रिएट करेंगे और फिर उसके बाद उसकी हम प्रैक्टिकल एंट्री कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में पूरा देखने वाले हैं। और रही बात Tally Prime सॉफ्टवेयर को इंटरनेट से डाउनलोड और इंस्टॉल करने की प्रोसेस क्या होती है, तो देखिए आपको सर्च करना है गूगल पर tally solution dot com, ठीक है, tally solution डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आपको जाना है। फिर उसके बाद वहाँ पर आपको Tally Prime सॉफ्टवेयर का जो सेटअप है वो मिल जाएगा, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी ईजी है, आप लोग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर इंस्टॉल करने की प्रोसेस तो बिल्कुल आसान है, जैसे कि आप नॉर्मली दूसरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप में, उसी तरीके से इंस्टॉल करना है। बस ध्यान ये रखना है कि जिन लोगों के डेस्कटॉप या लैपटॉप में अभी भी विंडोज 7 ऑपरेटिंग सिस्टम है यानी विंडोज 7 चला रहे हैं तो वो 64 बिट का होना चाहिए, क्योंकि Tally Prime जो है ये मिनिमम विंडोज 7 64 बिट पर चलेगा और बाकी विंडो 10 में तो चलेगा ही चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ का आपको जो है ध्यान रखना है। पता कैसे करेंगे कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें विंडोज़ कौन सी है या ऑपरेटिंग सिस्टम कितने बिट का है, तो उसके लिए आपको सिंपली दिस पीसी पर राइट क्लिक करना है और उसकी प्रॉपर्टी में जाना है, ठीक है। यहाँ पर प्रॉपर्टी में जाएंगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा, या फिर अगर दिस पीसी नहीं तो विंडोज 7 होगा तो उसमें माई कंप्यूटर लिखा होगा, या फिर इसका एक शॉर्टकट भी होता है, ठीक है। कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है स्टार्ट बटन के साथ, यानी कि जो विंडोज़ बटन होती है स्टार्ट वाली बटन, ठीक है, तो स्टार्ट बटन के साथ में आपको प्रेस करना है पॉज ब्रेक बटन। इधर होती है नंबर की जो होती है वहाँ पर आपको मिल जाएगी पॉज ब्रेक, तो स्टार्ट पॉज ब्रेक प्रेस करेंगे तो डायरेक्टली आपके सामने की कोई भी विंडो हो, चाहे वो विंडो 7 हो विंडो 10 हो, आपके सामने सारी इन्फॉर्मेशन कॉन्फ़िगरेशन जो है वो आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा system type 64 bit operating system है, ठीक है। फिलहाल हमारे में विंडो 10 जो है वो इंस्टॉल है, 7 होगी तो आपको पता चल जाएगा 7 है 64 बिट। इससे पता कर सकते हैं कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है कितने बिट का है। क्लियर है। चलिए छोटी सी चीज़ थी। तो यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि आप डाउनलोड इंस्टॉल आराम से कर सकते हैं, और अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अभी एक दो दिन में जो है हम लाइव क्लास लेने वाले हैं, तो लाइव क्लास में आप जो है कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर हम आपको लाइव क्लास में बता देंगे पूरा कि कहाँ से डाउनलोड करना और कैसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो आप जो है लाइव क्लास में जुड़ सकते हैं। लाइव क्लास की जो टाइमिंग होगी वो आपकी होगी संडे को, ठीक है, 31 तारीख को संडे पड़ रहा है यहाँ पर, इकतीस दस, इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस संडे 8 बजे, ठीक है, शाम को 8 बजे जो है क्लास होगी 8 पी एम पर। तो यहाँ पर आप जो है लाइव में जुड़ करके आप जो भी अभी तक हमने जो भी पढ़ाया है उसमें से अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है, कहीं पर दिक्कत हो रही है, तो आप लाइव क्लास में जुड़ करके जो है हमसे वो सारी चीज़ें पूछ सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको लाइव जो है रिप्लाई कर दिया जाएगा। चलिए, तो फिलहाल यहाँ पर हम बात करते हैं tally की प्रैक्टिकल एंट्री की। तो यहाँ पर जब आप tally prime को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से सबसे पहले ये पूछेगा आपसे कि आप एजुकेशन मोड में रखेंगे या फिर अगर आपके पास लाइसेंस है तो आप उसको जो है एक्टिवेट कर सकते हैं या नया लाइसेंस ले सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम एजुकेशन मोड रखेंगे क्योंकि यहाँ पर अभी हम सीख रहे हैं। और बाकी tally सॉफ्टवेयर यानी कि tally prime सॉफ्टवेयर अगर आप परचेज करेंगे तो इसका जो वन टाइम पेमेंट है वो अट्ठारह हज़ार रुपये कंप्लीट है सिल्वर का। बाकी इसमें एक गोल्डन होता है, उसके बारे में हम बात करेंगे कभी। फिलहाल अभी यहाँ पर हमें इसे एजुकेशन मोड में लेना है, तो यहाँ पर इसे कंटिन्यू टू एजुकेशन मोड, और फिर उसके बाद हमारे सामने जो पहला इंटरफेस होगा वो कुछ इस तरह से होगा, जहाँ पर tally prime में सबसे पहले जब इंटरफेस मिलता है तो उसमें हमसे ये पूछता है कि कंपनी ओपन करो कोई भी। क्यों? Tally prime में अगर आपको एंट्री करनी है या कोई भी काम करना है तो सबसे पहले आपको एक कंपनी बनानी पड़ती है, ठीक है। कंपनी बनाने का क्या मतलब है? जैसे कि आपने एम एस वर्ड या फिर एक्सेल इस पे काम किया होगा या फिर किसी भी ऐसे सॉफ्टवेयर पे काम किया होगा जहां पर वर्क को करने के बाद में हमें उसको जो है सेव करना पड़ता है। यानी कि हमने मान लेते हैं एम एस वर्ड पे टाइपिंग की और टाइपिंग करने के बाद फाइल में गए और उसको सेव कर दिया, फाइल में गए और उसको एक हमने जो है सेव कर दिया। तो जब सेव करते हैं तो हमारे पास एक फाइल नई बन जाती है, जिस भी नाम से सेव करेंगे, डेमो नाम से फाइल सेव कर दी। यानी कि जैसे हमने डेमो नाम से फाइल सेव कर दी तो एक फाइल हमारी यहाँ पर बन जाती है। अब इस फाइल के अंदर क्या है, डेटा है। फाइल के अंदर क्या है, डेटा है। डेटा कौन सा, जो हमने यहाँ पर एम एस वर्ड में टाइप किया। यही तो कॉन्सेप्ट होता है, यानी हमने टाइपिंग की और उसको सेव कर दिया तो डेमो नाम की एक फाइल बन गई जिसके अंदर ये डेटा है। बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट यहाँ tally में है, लेकिन अंतर यह है कि tally में सबसे पहले ही आपको जो है कंपनी बना लेनी है। जो कंपनी है ये आपकी एक फाइल है, कंपनी है ये क्या है आपकी फाइल है, और जब हम इस कंपनी को बनाने के बाद उसमें एंट्री करेंगे तो वो आपका क्या है, डेटा है। सीधी सी बात है, दो चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ एम एस वर्ड में आपको एक चीज़ ये होती है कि आप पहले टाइप कर लें, बाद में भी सेव कर सकते हैं, या फिर आप एम एस वर्ड ओपन करें, पहले फाइल को सेव कर लें, बाद में उसमें टाइप करें, वो अलग बात है। मतलब इसमें दोनों चीज़ें हैं। लेकिन tally में सबसे पहले आपको क्या करना है, कंपनी जो है वो बनानी है, यानी कि एक फाइल बनानी है और फिर उस कंपनी में आप पर्टिकुलर एंट्री करेंगे। लेकिन यहाँ पर जब हम कंपनी बनाएंगे तो उसमें कई सारी डिटेल जो है वो हम फिल करते हैं कंपनी बनाते समय, ठीक है। तो कंपनी बनाते कैसे हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही अगर आप फर्स्ट टाइम tally ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपके सामने यही इंटरफेस होगा। क्यों? क्योंकि tally prime में जब तक कोई कंपनी ओपन नहीं होगी तब तक आगे आप कोई दूसरे ऑप्शन यूज ही नहीं कर सकते, मतलब उस पर काम ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें कंपनी क्रिएट करनी है, तो पहला इंटरफेस तो यही मिल जाएगा। और अगर आप में कंपनी एक आध पहले से बनी हुई है तो आप जो है यहाँ से उसको ओपन कर सकते हैं। बाकी कंपनी के लिए स्पेशली ऑप्शन यहाँ पर ऊपर आपको मिल जाएगा। ये देखिए कंपनी जहाँ से हम बनाते हैं, डिलीट करते हैं, कोई एडिटिंग करनी हो या कंपनी से रिलेटेड जो भी वर्क करना होता है वो सारा हमको जो है इसी कंपनी वाले मेनू में ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी तो हम यहाँ से ही कंपनी क्रिएट कर लेंगे, या आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये create company, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें क्या हैं, सेलेक्ट कंपनी क्या होता है, ये सब हम अभी देखेंगे थोड़ी देर में। फिलहाल अभी सबसे पहले तो हमारा काम है कंपनी जो है क्रिएट करना, तो यहाँ से हम कंपनी जो है क्रिएट कर लेंगे। तो create company पे यहाँ पर हम एंटर करेंगे।
और कुछ इस तरह से हमारे सामने यहाँ पर कंपनी क्रिएशन की विंडो होगी, जिसमें सबसे पहले company data path, data path यानी कि जो आपकी कंपनी है ये बन रही है वो उसका एड्रेस क्या है। तो जैसे आपको पता है ना कि एम एस वर्ड में जब हम फाइल को सेव करते हैं तो वो पूछता है कि किस लोकेशन पर आपको फाइल रखनी है, तो वहाँ पर तो हम डायरेक्टली डेस्कटॉप या दिस पीसी में जाके डी ड्राइव ई ड्राइव कुछ भी सेलेक्ट करके वहाँ पर सेव कर देते हैं। लेकिन tally की बात करें तो tally में हमें इस तरह से लिखना होता है कि हम कौन से पाथ पर अपनी फाइल को रखना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी कॉलन स्लैश यूजर वाले फोल्डर में, पब्लिक वाले फोल्डर में, tally prime और डेटा वाले फोल्डर के अंदर हमारी ये कंपनी बनेगी, ठीक है। तो हमारी कंपनी कहाँ बन रही है ये आप ऊपर से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप चाहें तो कंपनी का जो पाथ है वो चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं सी ड्राइव में नहीं बल्कि डी या ई ड्राइव में हमारी कंपनी का डेटा सेव हो तो वो भी आप कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे तो वो हम आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे, उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सारी चीज़ें देखेंगे एक एक चीज़, लेकिन अभी यहाँ पर इसको हम स्किप करते हैं, यानी जो एड्रेस डिफ़ॉल्ट सेट है बस उसी को हम रहने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एंटर किया और आगे आ गए। अब यहाँ पर हमें कंपनी नेम डालना है। कंपनी नेम यहाँ पर हम कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में जो रियल वर्क होता है उसमें कुछ इस तरह से लिखा जाता है। जैसे हमारी कंपनी मान लेते हैं इंस्टीट्यूट है UPCISS, तो यहाँ पर हम कुछ इस तरह से लिखेंगे UPCISS financial year, financial year हमारा जो भी है, ठीक है, मतलब एक अप्रैल 2021 से स्टार्ट हो रहा है। अगर हम बिजनेस इस फाइनेंशियल ईयर में स्टार्ट कर रहे हैं तो एक अप्रैल 2021 होगा, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर क्या होता है अभी जस्ट हम देखेंगे। तो इस तरह से कंपनी जो है पूरा बनाई जाती है। लेकिन अभी यहाँ पर हम जो है डेमो के लिए बना रहे हैं, मतलब सिंपल सा आपको समझाने के लिए बताएंगे, तो इसलिए किसी भी नाम से बना लेते हैं। डेमो नाम से हमने एक कंपनी बना ली, ठीक है। फिर उसके बाद अगले नंबर पर है इसमें मेलिंग नेम। मेलिंग नेम क्या होता है, तो देखिए मेलिंग नेम का मतलब होता है कि अगर आपकी कंपनी का कोई दूसरा नाम भी है, या जैसे हम बोलते हैं निक नेम, ठीक है, वो भी यहाँ पर हम लिख सकते हैं। या फिर हम ऐसा कर सकते हैं जैसे कंपनी नेम में हमने लिख दिया UPCISS, तो मेलिंग नेम में हम लिख सकते हैं UPCISS का पूरा नाम, ठीक है, मतलब उत्तर प्रदेश कंप्यूटर इंस्टीट्यूट सेवा समिति, इस तरह से पूरा नाम इसका जो है यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो मेलिंग नेम और कंपनी नेम लगभग दोनों चीज़ें सेम है, बस आप समझ गए होंगे। कंपनी नेम में हम वो रखेंगे जो हमारा ऑफिशियली नेम होगा, और मेलिंग नेम में उसका हम एक तरीके से निक नेम या शॉर्ट नेम या जो रखना चाहें रख सकते हैं। क्लियर है? या दोनों में सेम रखना चाहो आप सेम रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। फिर बात करते हैं एड्रेस की, तो यहाँ पर जो है हम एड्रेस डालेंगे। तो ये सारी चीज़ें देखिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन जब रियल वर्क होता है तो आपको पता है कि सारी चीज़ें कंपलसरी होती हैं। कंपलसरी का मतलब सारी चीज़ें डालनी होती है, तभी आपका जो बिल वगैरह प्रिंट होगा, रिपोर्ट्स जनरेट होंगी, वो उसमें एड्रेस वगैरह जो भी चीज़ें यहाँ से आप भरेंगे वो सारी चीज़ें वहाँ पर भी दिखाई देती हैं, ठीक है। तो इसलिए अभी यहाँ पर हम जो है सीख रहे हैं, तो चाहें तो एड्रेस को स्किप कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पर छोटा सा डाल देते हैं यूपीसीआई कंप्यूटर एजुकेशन, और यहाँ पर हम एंटर करते हैं। फिर यहाँ पर हमें स्टेट सेलेक्ट करनी है। स्टेट ध्यान रखना है, आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी, तभी आपकी जो आगे की रिपोर्ट्स वगैरह हैं वो सही से आ पाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया उत्तर प्रदेश, कंट्री ऑटोमेटिक सेट हो गई, पिन कोड, तो यहाँ पर हमने पिन कोड डाल दिया, telephone number, mobile number, fax, email, website, ये सब आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल अभी इसको हम छोड़ रहे हैं, इसमें क्या भरना है ये तो आपको पता चल ही गया होगा।
एंटर करते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग फ्रॉम। अब फाइनेंशियल ईयर क्या होता है इसको समझते हैं। तो देखिए फाइनेंशियल ईयर का मतलब ये होता है कि जो हम टैली में काम करते हैं, यानी जो अकाउंटिंग पीरियड होता है, तो वैसे हम लोगों के लिए जो नया साल स्टार्ट होता है, यानी कि जो हम लोगों के लिए न्यू ईयर स्टार्ट होता है वो फर्स्ट जनवरी से स्टार्ट होता है, ठीक है। मतलब न्यू ईयर हम फर्स्ट जनवरी को मानते हैं और ईयर का लास्ट जो डेट होता है वो हम इकतीस दिसंबर मानते हैं, यानी इकतीस दिसंबर ये होता है हमारे लिए न्यू ईयर और ये होता है ईयर का लास्ट डेट। क्लियर है। इसी तरह से हमारा जो अकाउंटिंग पीरियड होता है, जिसको हम अकाउंटिंग पीरियड या फिर फाइनेंशियल ईयर भी कहते हैं, हिंदी में इसको बोलते हैं वित्तीय वर्ष, ठीक है। तो ये जो हमारा होता है इसमें एक अप्रैल से स्टार्ट होता है, ठीक है, एक अप्रैल से और इकतीस मार्च तक, यानी इकतीस तीन तक। अब रही बात ईयर की, तो ईयर आपका जो भी चल रहा हो, जैसे भी दो हज़ार इक्कीस चल रहा है तो दो हज़ार इक्कीस हो गया, और ये यहाँ पर क्या हो जाएगा आपको पता चल गया होगा दो हज़ार बाईस हो जाएगा। अगर हम अभी आज की डेट में यानी सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो इस कंडीशन में हमारा फाइनेंशियल ईयर जो होगा वो एक अप्रैल लगेगा। समझ आई बात कैसे लगेगा? जैसे अभी अगर आपसे हम ये पूछें कि अभी चल रहा है दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार इक्कीस का जो न्यू ईयर था, यानी कि जो न्यू ईयर की पहली डेट थी वो क्या थी, आप क्या बताएंगे? बिल्कुल सिंपल सी बात है कि आप फर्स्ट जनवरी दो हज़ार इक्कीस बताएंगे कि नहीं बताएंगे? बिल्कुल बताएंगे, जबकि आज तो सत्ताईस अक्टूबर है, फिर भी अगर न्यू ईयर की पहली डेट होगी तो यही बताएंगे एक जनवरी। बस वही उसी तरीके से यहाँ पर अकाउंटिंग पीरियड में अगर आज की डेट की बात करें तो आज तो सत्ताईस अक्टूबर यानी सत्ताईस दस इक्कीस ही है, ध्यान देना। लेकिन जो इसका फाइनेंशियल ईयर होगा वो फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होगा, क्योंकि हमेशा अकाउंटिंग पीरियड यानी कि फाइनेंशियल ईयर फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता है और ईयर वही जो उस जहां पर आप होंगे, यानी अगर सत्ताईस अक्टूबर की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस ही रहेगा। और अगर हम जनवरी की बात करें, यानी अगर हम या फरवरी की बात करें, मान लेते हैं एक जनवरी, एक जनवरी दो हज़ार बाईस की बात करें, ध्यान रखना एक जनवरी दो हज़ार बाईस को अगर हम अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो इस कंडीशन में भी हमारा फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस ही रहेगा। पता चल गया होगा क्यों, क्योंकि इसका जो फाइनेंशियल ईयर है वो एक अप्रैल से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। तो ये वाली जो डेट है एक जनवरी दो हज़ार बाईस, इसी इन्हीं दोनों के बीच की डेट है कि नहीं है? तो अगर बीच की है तो फाइनेंशियल ईयर यही वाला होने वाला है। क्लियर है? तो आई थिंक फाइनेंशियल ईयर समझ आ गया होगा। कोई दिक्कत है तो कोई दिक्कत नहीं, आगे हम जब कैश स्टडी वन सॉल्व करेंगे तो ये सारी चीज़ें एक बार डिटेल में फिर से देखेंगे। तो अभी यहाँ पर हम फाइनेंशियल ईयर जो है वो एक चार दो हज़ार इक्कीस सेलेक्ट कर लेते हैं। क्लियर है? एंटर किया। फिर नेक्स्ट डेट जो है वो है बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम, यानी कि आपका बिजनेस कब से स्टार्ट हो रहा है, आप एंट्री कब करना जो है वो किस डेट से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। अगर हम मान लेते हैं एक चार से ही बिजनेस स्टार्ट किया है, फाइनेंशियल ईयर भी एक चार है और बिजनेस भी हमने एक चार से स्टार्ट किया है, तो दोनों में सेम डेट रख सकते हैं। या फिर अगर हम आज की बात करें तो इसमें हम सत्ताईस अक्टूबर सेट कर सकते हैं, यानी कि हम आज से एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम यानी कि एंट्री करना कब से स्टार्ट करें, तो यहाँ पर हम सत्ताईस दस इस तरह से सेट कर सकते हैं। क्लियर है? लेकिन यहाँ पर सत्ताईस दस जो है ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? तो देखिए जैसा कि हमने बताया Tally Prime जो है ये एजुकेशनल वर्जन है और एजुकेशनल वर्जन में हम जो है डेट नहीं चेंज कर सकते। मंथली कुछ डेटें चेंज कर सकते हैं, जैसे हर महीने की हम पहली तारीख और दूसरी तारीख और उस महीने की लास्ट डेट जो होती है, जैसे अगर तीस का महीना है तो तीस और अगर इकतीस का है तो इकतीस, ये इतनी डेट हम सिर्फ चेंज कर सकते हैं, बाकी नहीं चेंज कर सकते। उसके लिए Tally Prime सॉफ्टवेयर को हमें परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर अभी इसको जो है हम एक अप्रैल ही छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर अभी हम डेमो के लिए काम कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, तो इसको एक अप्रैल ही रखते हैं। मान लेते हैं कि हमने एक अप्रैल से एंट्री करना स्टार्ट की, ठीक है। तो इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली कि आज सत्ताईस तारीख है और एक अप्रैल सेट कर रहे हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर डेट का जो ध्यान है वो हमें जब एक्चुअल वर्क करते हैं तो वहाँ पर हमें डेट वगैरह का सारी चीज़ें अच्छे से ध्यान रखनी पड़ती हैं, लेकिन अभी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी चीज़ें हम आगे क्लियर कर लेंगे। तो यहाँ पर हम एंटर करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर ये आगे पूछ रहा है बेसिक करेंसी सिंबल, यानी कि हमारा करेंसी क्या है। तो यहाँ पर देखिए इंडियन रुपीज़ आईएनआर ये ऑटोमेटिक लग गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें सफिक्स सिंबल टू अमाउंट ये यहाँ पर ऑप्शन है। तो इसका मतलब क्या होता है, देखिए सफिक्स का मतलब ये होता है कि जैसे हमारा अमाउंट यहाँ पर लिखा है जैसे five hundred fifty, five hundred fifty, तो यहाँ पर ये डेसिमल है यानी पॉइंट के बाद में दो नंबर आएंगे, ठीक है। और अगर हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो हमारा इंडियन करेंसी का जो आपका रुपीज़ है, मतलब ये सैम्बल भी इस तरह से रहे, तो यहाँ पर आप जो है इसको सफिक्स सैम्बल टू अमाउंट ले, ले सकते हैं, जिससे क्या होगा कि यहाँ पर ये भी जो आपका सैम्बल है ये भी यहाँ पर लास्ट में आ जाएगा अगर इस ऑप्शन को आप यहाँ पर यस करेंगे तो, ठीक है, क्लियर है। फिर यहाँ पर अगला जो ऑप्शन है add space between amount and symbol, तो इससे क्या होगा कि जहाँ जब यहाँ पर हमने लिखा था 550 या जो भी है, और ये जो आपका सैम्बल है अगर यहाँ पर आप इसको ले रहे हैं तो इसमें और जो आपके यहाँ पर अमाउंट है इसके बीच में स्पेस देना है, गैप देना है कि नहीं देना उसके लिए, तो अगर यस करेंगे तो स्पेस रहेगा वरना नहीं रहेगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर आप चाहें तो इसको ज़रूरत के हिसाब से यस या नो कर सकते हैं। यस करने के लिए वाई बटन प्रेस किया, यस हो गया, और नो करने के लिए एन प्रेस किया, नो कर दिया। तो फिलहाल अभी नो करते हैं। और फिर उसके बाद शो अमाउंट इन मिलियंस, यानी कि जब बहुत बड़ा अमाउंट होगा तो क्या अमाउंट मिलियंस में शो हो, तो अगर हम ऐसा चाहते हैं तो यस कर सकते हैं वरना नो कर सकते हैं। फिर उसके बाद नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस, यानी यहाँ पर ये पूछ रहा है कि पॉइंट के बाद जो नंबर आपका अमाउंट होता है उसमें पॉइंट के बाद में आपको कितने पैसे तक यानी कितने नंबर रखने, कहने का मतलब, ठीक है। तो नॉर्मली टू होता है तो हम टू रखेंगे या फिर हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। जैसे आपको पता है कि अगर हम हंड्रेड को, ठीक है, अगर हम हंड्रेड को थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना आने वाला है, आपको पता है कि ये जो है वो thirty three point three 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 three, कई सारे थ्री इस तरह से आते हैं, ठीक है। तो इस कंडीशन में अगर हम चाहते हैं कि पॉइंट के बाद में जो है लास्ट के फोर डिजिट या फाइव डिजिट तक रहे तो वो भी रख सकते हैं, लेकिन नॉर्मली टू रहता है। अमाउंट की बात करें तो हम इसमें टू ही रखेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ पर word representing amount after decimal, यानी कि यहाँ पर ये पूछ रहा है कि डेसिमल यानी पॉइंट के बाद में जो आपका बचता है वो क्या है, तो यहाँ पर हम बता देंगे कि वो हमें पैसा के रूप में दिखाना है, नहीं वो पैसा होगा, ठीक है। पॉइंट के पहले जो होता है वो I N R यानी कि जो इंडियन रुपीज़ है वो यहाँ पर उसको पता है, लेकिन पॉइंट के बाद में आपको क्या रिप्रेजेंट करना है वो यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट पैसा आ रहा है तो बस पैसा ही रखना है, बाकी यहाँ पर आप जो रखना चाहें वो टाइप कर सकते हैं सीधे सीधे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर है number of decimal place for amount in word, यानी कि जो आपका पॉइंट के बाद में जो आपके पैसे होंगे उनको जो है वो कहाँ तक जो है वर्ड में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पर हम टू सेट करेंगे। नॉर्मली टू ही होता है, जैसे 55 पैसा है तो बस 55 पैसा इतना ही लिख के आए, बाकी आगे ना लिख के आए पूरा ब्यौरा, ठीक है। जैसे यहाँ पर अगर लिख देते हैं, जैसे हमने लिखा 4.01, ठीक है, और थ्री, तो यहाँ पर ये जीरो है और थर्टीन है, यानी कि ये दस पैसे से भी जो है कम है। इस कंडीशन में ये पूरा ऐसे आना चाहिए कि नहीं, तो वैसे तो आपको पता है कि हमने यहाँ पर number of decimal place two लगा रखा है, तो ये वैसे ही फोर पॉइंट जीरो वन ऐसे हो जाएगा, थ्री जो है वो कट जाएगा, ठीक है, राउंड फिगर हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी कि कंपनी में जितने भी ऑप्शन हैं इनका क्या यूज़ है। बाकी इसमें अगर आपको ऑप्शन कम लग रहे हैं, अगर आप tally ERP 9 पढ़ के आए हैं तो आपको पता होगा, और अगर आप सीधे सीधे tally prime से स्टार्टिंग कर रहे हैं, बिगिनर हैं, तो यहाँ पर आपको ये इतने ऑप्शन इसमें मिल जाते हैं। बाकी अगर और ऑप्शन चाहिए तो उसके लिए यहाँ पर इसे हमें कन्फिगर करना पड़ता है। यहाँ पर आप नीचे देखेंगे कन्फिगर, यहाँ पर इसकी शॉर्टकट की है F12, जो F12 फंक्शन की होती है। ध्यान रखना tally prime में ज़्यादातर शॉर्टकट की जो है वो फंक्शन की यहाँ पर यूज की गई हैं, जो आपके कीबोर्ड में ऊपर होती हैं F1, F2, F3, F4 वाली, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, F12 की प्रेस करनी है या फिर कन्फिगर पे यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहीं पर हम जब F12 की प्रेस करेंगे तो इसमें हमें और भी कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल। अगर ये यहाँ पर देखिए यस है तो यस है, तो इसका मतलब यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट वाली डिटेल है वो आपके सामने यहाँ पर देखिए आ रही थी, ठीक है। अगर नहीं आ रही है तो यहाँ पर आप F12 प्रेस करके इसको यस कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे में कितने ऑप्शन ऑन है कितने ऑफ है, ठीक है। फिर यहाँ पर है टैली वॉल्ट पासवर्ड। तो टैली वॉल्ट पासवर्ड क्या होता है इसके बारे में हम आगे देखेंगे सेपरेट वीडियो में, तब इसको यहाँ पर हम यस करेंगे, फिलहाल अभी नो है। फिर यहाँ पर ऑप्शन है यूज़ यूज़र एक्सेस कंट्रोल, यानी कि इसमें क्या होता है कि एक कंपनी को जब कई यूज़र कंट्रोल करते हैं तो वहाँ पर इसे जो है हमें मैनेज करना है कि नहीं, तो वो अभी इसको भी हम सेपरेट वीडियो में देखेंगे। एंड लास्ट ऑप्शन है provide additional base currency detail, जो कि यस है, तो यहाँ पर ये जो नीचे आ रही थी ये करेंसी डिटेल ही आ रही थी, ठीक है। तो अगर ये करेंसी डिटेल आप में नहीं आ रही तो यहाँ से इसको जो है आप ऑन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर अगर इसको अभी हम नो कर दें, यहाँ पर इसको हमने कर दिया नो, तो यहाँ पर आप देखेंगे सिर्फ इतने ही ऑप्शन बचे हैं बेसिक वाले, ठीक है। और यहाँ पर अगर इसको भी नो कर देंगे कॉन्टैक्ट डिटेल को, तो यहाँ पर इसको पहले एक्सेप्ट करते हैं। एक्सेप्ट का मतलब ये होता है कि नीचे आते हैं और एंटर एक बार और करते हैं। तो ये देखिए बहुत ही, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत ही कम ऑप्शन यहाँ पर रह गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। तो यहाँ पर आप ज़रूरत के हिसाब से tally prime में ये खासियत है कि आपको जहाँ पर जितने ऑप्शन की ज़रूरत है उतने ऑप्शन आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं, जबकि ये फीचर tally ERP 9 में नहीं था। कंपनी क्रिएट करते टाइम वहीं पर सारे ऑप्शन आपको मिल जाते थे, लेकिन यहाँ पर जितने ज़रूरत है आप खुद से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर F12 यानी कि कॉन्फ़िगर में जाना है और जितने ऑप्शन चाहिए उसको यहाँ से आपको यस कर लेना। तो देखिए हमने वापस से इसको यस कर लिया है। और यहाँ पर कंपनी कैसे बनती है डिटेल में हमने बता दिया। डिटेल में इसलिए बताया है ताकि आगे आपको दिक्कत ना हो, और कभी दिक्कत हो कंपनी बनाने में तो आपको वापस आकर के इस वीडियो को देख लेना है, ठीक है। कंपनी कैसे बनती है आपको फिर से पता चल जाएगा। तो यहाँ पर कंपनी का पाथ हमने बताया, ठीक है, कि कहाँ कंपनी आपकी जा रही है, यानी कहाँ पर कंपनी जो है वो क्रिएट होगी, किस लोकेशन पर। फिर कंपनी नेम क्या है, मेलिंग नेम के बारे में, address, state, country, pin code सब पता है। करेंसी सिंबल के बारे में हमने डिटेल में एक एक करके बता दिया और फाइनेंशियल ईयर को भी हमने डिटेल में समझा दिया है, ठीक है।
तो यहाँ पर फाइनली कंपनी जो है वो हमने सारी डिटेल फिल कर दी है। लास्ट में जब हम एंटर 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 करते हुए आएंगे, यानी लास्ट वाला जो हमारा है नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस, इसमें सारा कुछ भरने के बाद एंटर करेंगे, तब यहाँ पर आपसे ये पूछेगा एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे एक्सेप्ट लिखा हुआ है और इसमें पूछ रहा है यस या फिर नो। इसका मतलब क्या है, तो देखिए जब यहाँ पर आ, हम यहाँ पर एक्सेप्ट यानी कि यस करेंगे तब हमारी कंपनी क्रिएट होगी। अभी हमारी कंपनी क्रिएट नहीं हुई, हमने सिर्फ डिटेल भरी है, ठीक है। अगर हम कंप्यूटर बंद कर दें या इसको नो कर दें तो कंपनी क्रिएट नहीं होगी, क्लियर है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एंटर कर देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। कैसे, यहाँ पर हमने एंटर किया और एक्सेप्ट कर लिया, मतलब सेव कर लिया, ठीक है। अब जैसे ही हमने कंपनी क्रिएट की है, कंपनी जस्ट क्रिएट करने के बाद तुरंत यहाँ पर हमारे सामने आ गया कि कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली, एंड यहाँ पर ये बता रहा है कि आपको आपके बिजनेस के लिए जितने फीचर की ज़रूरत है उन्हें आप इनेबल कर लें, ठीक है। Enable the feature as per your business needs, यानी जितने ज़रूरत है आप यहाँ पर ऑन कर सकते हैं। तो जैसा कि हमने बताया कि tally prime एक काफ़ी पावरफुल सॉफ्टवेयर है, जहाँ पर हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हो, ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, या फिर अकाउंटिंग से रिलेटेड हमें कोई भी काम अगर tally prime में करना है तो सारे फीचर मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन क्या है कि जिसका जो बिजनेस है वो अपना अपने हिसाब से जो है फीचर ऑन कर ले, ठीक है। तो वही चीज़ है। तो यहाँ पर कंपनी क्रिएट करने के बाद तुरंत ये ऑप्शन हमें मिल जाता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमें जितने ऑप्शन की ज़रूरत है उतने ऑन कर लेंगे। अब जितने ऑप्शन की ज़रूरत है इसका क्या मतलब, अब ऑप्शन के बारे में भी तो पता होना चाहिए कि कौन सा फीचर किस ऑर्गेनाइजेशन में यूज करते हैं, तो वो तो हम आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे ही, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर कुछ चीज़ें अभी आपको हम जो है कॉमन वाली हैं वो हम बता देते हैं कि क्या क्या अभी आपको ऑन रखना है, ठीक है। तो एक तो मेंटेन अकाउंट, ये वाला ऑप्शन आपको यस रखना है, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में मतलब अकाउंट को मेंटेन करने के लिए ये ऑप्शन हमेशा यस रहता है, हो गया। फिर इनेबल बिल वाइज एंट्री, इसको भी जो है हमें यस रखना है। दोनों ऑप्शन यहाँ पर यस रखने हैं, क्लियर होगा। यहाँ पर ये आपको दो ऑप्शन देख लीजिए, maintain account and enable bill wise detail, ये दोनों ऑप्शन आपको यस कर लेने हैं। फिर मेंटेन इन्वेंट्री, इसे आप जो है नो कर सकते हैं, ये इन्वेंट्री के लिए होता है। तो अभी तो हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे तो इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, तो ये हमने नो कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये फीचर जो है ये अकाउंटिंग से रिलेटेड है, ये इन्वेंट्री से रिलेटेड है और ये टैक्सेशन सिस्टम है, ठीक है। तो अभी हमें टैक्स से भी मतलब नहीं है क्योंकि हम जीएसटी पढ़ेंगे, लेकिन अभी नहीं, कैश स्टडी टू में पढ़ेंगे, तो इसको भी हम नो कर देंगे, ठीक है। टैक्सेशन से रिलेटेड भी हमने नो कर दिया और इन्वेंट्री से रिलेटेड भी सारे ऑप्शन नो कर दिए। यहाँ पर अकाउंटिंग में हम सिर्फ जो है अभी मेंटेन अकाउंट्स और इनेबल बिल वाइज एंट्री, इन दो ऑप्शन को यस करेंगे। और इसमें एक और ऑप्शन है तीसरा, इनेबल कॉस्ट सेंटर। अब कॉस्ट सेंटर को भी हम यस करेंगे, लेकिन कॉस्ट सेंटर क्या है, आ, क्यों यस करेंगे, इसकी क्या ज़रूरत है, इसको जब हम आपको समझाएंगे तब इसको जो है हम ऑन कर लेंगे। इसमें देखिए क्या होता है कि जो अभी फीचर आपके सामने आ रहे हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं कि यहीं पर आप जो है ऑन ऑफ कर सकते हैं, बाद में आपको ये फीचर नहीं मिलने वाले, ऐसा नहीं है। अगर यहाँ से कुछ भी हम ना देखें, इसको ऐसे ही एक्सेप्ट कर लें, तो बाद में हमें जब ज़रूरत होगी हम तब जो है अपनी ज़रूरत के हिसाब से कभी भी इसमें से कोई भी फीचर ऑन या ऑफ कर सकते हैं, कभी भी किसी भी टाइम में, ठीक है।
तो फिलहाल आपको पता चल गया होगा कि हम कभी भी इन फीचर को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी यहाँ पर हम दो ऑप्शन को यस करते हैं, बाकी नो रखते हैं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे इसमें है ऑनलाइन एक्सेस, यानी कि अगर आपका टैली जो है वो परचेज्ड वर्जन है तो उस कंडीशन में आप यहाँ से ऑनलाइन एक्सेस भी ले सकते हैं, जिससे आप अपने ब्राउज़र में या मोबाइल में भी टैली की रिपोर्ट्स वगैरह देख सकते हैं। तो इसको जो है आप यस या नो कर सकते हैं ज़रूरत के हिसाब से। फिलहाल यहाँ पर नो करते हैं क्योंकि ये परचेज वर्जन ही नहीं है। तो यहाँ पर हमने सिर्फ दो ऑप्शन यस किए हैं। ऊपर वाले जो दो ऑप्शन थे ये सिर्फ show more feature and show all features के लिए थे। अगर यहाँ पर इसको हम नो कर दे, देखिए क्या होगा। हमने पहले तो इसको नो कर दिया तो कुछ ऑप्शन इसमें से और कम पड़ गए। फिर इसको भी हमने नो कर दिया तो यहाँ पर आप देखेंगे इसको नो करना है तो यहाँ पर इसको नो कर दिया तो बिल्कुल बेसिक से ऑप्शन बचे, ठीक है, मतलब बहुत ही कम। और ज़्यादा फीचर चाहिए तो इसको यस करो, और ज़्यादा चाहिए तो यहाँ पर ऑल, तो ये सारे फीचर आ गए। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें बता दी। अब फाइनली इसको क्या करना है, एंटर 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 करके फाइनली एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने की शॉर्टकट की भी होती है, ध्यान रखना। क्या होती है, देखिए control C T R L plus A, control A. Normally control A से अगर हम एम एस वर्ड एक्सेल की बात करें तो वहाँ पर कंट्रोल ए से सेलेक्ट ऑल की शॉर्ट की होती है, लेकिन यहाँ पर कंट्रोल ए जो है वो एक्सेप्ट की शॉर्ट की है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, अगर हम एंटर एंटर देखिए अभी नॉर्मली क्या होगा कि एंटर एंटर करते हुए यहाँ पर ऐसे ऐसे जाएंगे, फिर ऊपर से लास्ट में जब यहाँ पर हम होंगे तब हमारे सामने एक्सेप्ट वाला विंडो आएगा, ठीक है, यानी एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा। तो हम सीधे, अगर हमें आगे कोई चेंजेस ही नहीं करने, जितना सामने दिख रहा है बस ओके है, तो सीधे कीबोर्ड से कंट्रोल ए बटन प्रेस कर देंगे और ये एक्सेप्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर फाइनली हमने देखा कि कंपनी जो है वो कैसे क्रिएट करते हैं, फीचर कैसे ऑन ऑफ करते हैं, ये सारी चीज़ें देखी। अब यहाँ पर देखिए कंपनी जो हमारी है वो बन चुकी है। यहाँ पर आप देखेंगे नेम ऑफ कंपनी डेमो और इसमें नो वाउचर एंट्री, यानी कोई एंट्री इसमें नहीं है। और ऊपर देख सकते हैं करंट पीरियड क्या है, 1 अप्रैल से 31 मार्च 2022, यानी फाइनेंशियल ईयर है। और करंट डेट क्या है तो 1 अप्रैल है। वैसे तो आज 27 अक्टूबर है, आप देख सकते हैं, लेकिन हमने जो कंपनी बनाई है उसमें तो हमने बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम की डेट 1 अप्रैल ही सेट की है ना, तो वो चीज़ यहाँ पर दिखा रही। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, करंट पीरियड हमारा क्या है और करंट डेट क्या है। फिर नेम ऑफ कंपनी कौन सी ओपन है, उसमें एंट्री है नहीं है, ये सारी डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाती है। फिर ये गेटवे ऑफ टैली है, तो इसके बारे में तो हम जो है अगली वीडियो में देखेंगे। अभी यहाँ पर कुछ चीज़ें और हैं, जैसे अभी अगर हमको एक और कंपनी बनानी है, मान लेते हैं कि एक साथ हम दो तीन बिजनेस को जो है हैंडल करते हैं, तो दो तीन बिजनेस हैंडल करते हैं तो फिर हमें दो तीन कंपनियां बनानी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर कंपनी में जाएंगे और क्रिएट करेंगे। क्लियर है? कंपनी में जा करके यहाँ से हम सीधे जो है कंपनी फिर से क्रिएट कर सकते हैं, जितनी बार ज़रूरत हो, जितनी कंपनी बनानी हो। तो यहाँ पर हम एक सॉफ्टवेयर से कई सारे बिजनेस को हैंडल कर सकते हैं अलग अलग कंपनी बना करके, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी क्रिएशन की विंडो आ गई और इसमें आप यहाँ पर कंपनी फिर से जो है क्रिएट कर सकते हैं सारी डिटेल भरने के बाद, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। देखिए टैली में वापस कैसे आना है, तो यहाँ पर हम चले तो गए कंपनी में जाके, यहाँ पर क्रिएट में गए थे, लेकिन यहाँ से बैक जाना है। तो बैक जाने वाला इसमें कोई ऐसा ऑप्शन तो है नहीं, दिख नहीं रहा। तो यहाँ पर कीबोर्ड में आपको एक बटन मिलेगी ई एस सी, ठीक है, ई एस सी एस्केप बटन। ये इंपॉर्टेंट बटन है क्योंकि Tally Prime में इसका ज़्यादा यूज़ होता है, या Tally Prime हो या Tally ERP हो, ठीक है।
तो यहाँ पर हम बैक जाने के लिए ई एस सी बटन का इस्तेमाल करते हैं। देखिए ई एस सी हमने एक बार प्रेस किया तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया क्विट करने का, यानी बाहर जाने के लिए। तो हम चाहें तो एक बार जो है एस्केप और दबा देंगे तो हम बिल्कुल बाहर आ जाएंगे, या फिर एंटर कर देंगे तब भी बाहर आ जाएंगे। तो फिलहाल तो हम एक बार और एस्केप बटन प्रेस करते हैं, देखिए बाहर आ गए। देखिए फिर से चलते हैं, कंपनी में गए और क्रिएट में गए और वापस आना है तो सीधे फिर से हमने एस्केप बटन एक बार प्रेस किया, दो बार प्रेस किया और वापस आ गए। क्लियर है? तो इसको थोड़ा सा आपको जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एस्केप बटन और जो कीबोर्ड में फंक्शन की होती हैं F one, F two, F twelve तक, वो सारी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इसमें यूज होंगे, ठीक है। और अगर आपके पास लैपटॉप है, उसमें लैपटॉप का जो कीबोर्ड है वो ज़्यादा बढ़िया जो है वर्क नहीं करता, तो हमारी रिकमेंडेशन यही है कि आप एक जो है दो ढाई सौ रुपये का कीबोर्ड एक नया मिलेगा, अलग से आप लगा लें अगर लैपटॉप है। बाकी डेस्कटॉप में तो आपके पास होगा ही कीबोर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं पता चल गया। अगर कंपनी में कोई एडिटिंग करनी है तो सिंपली आप कंपनी में जा करके अल्टर में जाएंगे। कहाँ जाएंगे? अल्टर में जाएंगे और अल्टरेशन कर सकते हैं। कैसे? देखिए कंपनी में गए और अल्टर में गए, तो जब कंपनी में जाके हम अल्टर में जाएंगे तो सीधे हमारी कंपनी अल्टरेशन मोड में आ जाएगी। ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या लिख के आ रहा है, कंपनी अल्टरेशन, यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है। तो कंपनी अल्टरेशन मोड में है और अभी हमारे में एक ही कंपनी बनी थी, इसलिए सीधे कंपनी जो है वो अल्टरेशन मोड में आ गई। जैसे ही हमने यहाँ पर क्लिक किया था, देखिए कंपनी में गए, अल्टर में गए, तो एक ही कंपनी है इसलिए सीधे अल्टर मोड में आ गई। लेकिन अगर दो तीन कंपनी बनी होती तो वो पूछता कि किस कंपनी को अल्टर करना है, फिर उसको हमें सेलेक्ट करना पड़ता। सेलेक्ट करने का मतलब उस कंपनी पे एंटर बटन दबानी होती, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर अब आप चाहें तो इसमें कोई चेंजेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम अगर अपनी वेबसाइट लिखना चाहें तो सीधे यहाँ पर माउस से क्लिक करके डायरेक्ट आ सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि एंटर एंटर करते हुए आए, माउस से क्लिक करके आ सकते हैं और यहाँ पर हम अपनी जो वेबसाइट है वो यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अपनी वेबसाइट जो है यहाँ पर डाल दी और डालने के बाद आपको पता है कि हमें एंटर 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 करते हुए लास्ट में आ जाना है। लेकिन अगर हमें बस इतना ही मतलब जो सामने है सब सही है तो सीधे हमने बताया था शॉर्टकट की कंट्रोल ए बटन प्रेस करेंगे और ये एक्सेप्ट हो जाएगी। तो कंपनी हमारी जो है वो अल्टर हो चुकी है, यानी एडिट हो चुकी है, उसमें हमने अपनी वेबसाइट डाल दी थी। क्लियर है? तो कंपनी क्रिएट कैसे करेंगे, अल्टर कैसे करेंगे पता चल गया। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं शट कंपनी की, एस एच यू टी यानी कि शट डाउन, शट डाउन करने की। तो अभी कंपनी जो हमारी है वो करंट टाइम में डेमो वाली ओपन है, ध्यान रखना हमारी कंपनी क्या है, ओपन है, कोई भी छेड़खानी इसके साथ कर सकता है अगर पासवर्ड वगैरह नहीं लगा रखा है। पासवर्ड कैसे लगाएंगे तो वो तो हमने बताया, सेपरेट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल कंपनी हमें क्या करनी है, बंद करनी है, तो कंपनी में जाके इसको हम कर देंगे शट कंपनी। अब ये पूछेगा कौन सी कंपनी, तो एक ही है, तो बस इसको एंटर कर दिया और ये कंपनी हमारी बंद हो गई। क्लियर है? तो देखिए जब कंपनी हमारी बंद है यानी करंट टाइम में Tally Prime सॉफ्टवेयर में कोई भी कंपनी ओपन नहीं है, कोई भी नहीं ओपन, इसका क्या मतलब, हमने एक ही कंपनी बनाई और उसको भी कर दिया बंद, तो कोई भी नहीं ओपन है ना। तो ये जब तक कंपनी नहीं ओपन होगी तब तक आप इसके आगे पीछे नहीं जा सकते। या तो आप नई कंपनी यहाँ से क्रिएट करें जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने किया था, या फिर एक कंपनी आपके यहाँ पर दिखा रहा है कि ऑलरेडी बनी है, इसको आप जो है ओपन करें, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको कर लेंगे सेलेक्ट। यहाँ पर कंपनी को ओपन करना यानी कि सेलेक्ट करना बोलते हैं, ठीक है, यानी सेलेक्ट कंपनी में जाके कंपनी को ओपन करते हैं। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर देखिए अभी करंट टाइम में डेमो वाली कंपनी देखिए फिर से ऑन हो गई, यानी ओपन हो गई। और अगर मान लेते हैं दो चार कंपनियां और बना रखी हैं इसी तरह से और उसमें से कोई और कंपनी दूसरी किसी नाम से है उसको ओपन करना है, तो आप कंपनी में जाके यहाँ से सेलेक्ट में जाएंगे और शॉर्टकट की आप सबके सामने लिखी देख सकते हैं। शॉर्टकट की हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप खुद से देख सकते हैं। तो शॉर्ट की क्या है इसकी, देखिए सेलेक्ट कंपनी की अल्ट एफ थ्री, इसको यहाँ पर आप प्रेस करेंगे और आप जो है कंपनी को सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि ओपन कर सकते हैं। क्लियर है? तो कंपनी यहाँ पर, तो यहाँ पर अभी तक हम समझ चुके हैं कि कंपनी क्रिएट कैसे करेंगे, अल्टर कैसे करेंगे, शट कैसे करेंगे यानी बंद कैसे करेंगे और वापस ओपन कैसे करेंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमने कंपनी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में पूरा कवर किया है। और बाकी यहाँ पर अब हम अगले वीडियो में जो है आपको बताएंगे कि इस कंपनी में जो हमारी एक्सरसाइज थी इसकी एंट्री कैसे करनी है, ठीक है। वैसे तो आज हम इसी वीडियो में दोनों चीज़ें बताने वाले थे, लेकिन हमने सोचा कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको डिटेल में दे दें ताकि आगे दिक्कत ना हो। तो अब अगली वीडियो में हम इसी कंपनी में यानी कि डेमो वाली कंपनी में ये जो हमारी एक्सरसाइज है इसको सीधे यहाँ पर एंट्री करना स्टार्ट करेंगे कि कैसे करनी है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमने आपको कंप्लीट करवा दी हैं। अगर कोई दिक्कत है तो जैसा कि हमने बताया आप कमेंट कर सकते हैं और संडे को जो लाइव क्लास होगी तो वहाँ पर आपका कमेंट का जो है रिप्लाई लाइव दे देंगे या फिर आप लाइव में जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.